दोस्तो आज हम ऐसे क्रीम के बारे में देखेंगे जो वह थी फाइदे मन्हें अपने स्कीन के लिए जो इस्तमाल किया जाता है दागखाज खरुच के लिए और खुजली के लिए जिसका नाम है क्लुबिन जी इसक्रीम के क्या फाइदे या क्या तोटे या साइड इफ्ट यह वीडियो में आगे देखेंगे आगे देखें क्लोबिन जी क्रीम का रिविव एन इनफॉर्मिशन क्लोबिन जी क्रीम की मात्र प्राइस है 97 रुपए इस क्रीम की पैक में जो क्रीम आती है उसकी वैल्यू है नेट वैल्यू बता रहा हूँ 15 ग्रैम आता है इस क्रीम की मैनुफेचरेंग देख से लेकर एक्सपारी डेट तक दो साल की यहोधी रहती है इस क्रीम के बॉक्स पर लिखा है एंटी फंगल एंटी इंक्पलेमेक्टरी और एंटी बेक्टरियल इस कामों में इसका इस्तमाल किया जाता है आगे देखे क्लोबिंग जी क्रीम के फाइदे यहां अपने खास के लिए जो पसिनी से होने वाले किटानू को मारता है और यहां खास के लिए मददगार साबित होता है यहां क्रीम दाख खास खरुक के लिए वरुत फाइदे माद है यहां बोड़े में होने वाले संक्रमन को रोकता है और जो पसिनी से होने वाले संक्रमन को पसिनी से होने दुरगंदी से होने वाले किटानू को मारता है यहां क्रेब 2-3 दिन में रिजल्ट देना शुरू होता है लोगों को खुजली है और जो वह तोचा संबंदी फुड़े फुनसी माइक्रो कोटिक सुच्चपत लोथ जू है खुजली के और छोटे उठे हुए लाल धब्बे दौरा चिनी तोचा में रोग उत्यादी रोगो किया जाता है यहां दवाई बहुती फाइदे मंद है क्योंकि दवाई का कोई ही जलन नहीं होती लगाने सी इसका कोई साइड इफिक तो नहीं है अगर आपको कोई होगा डॉक्टर के सला से जरूर चाज ले लोबेंची स्कीन क्रीम सुसमाजी संक्रमन को टेनिस वरके क्ल जोनी की फूपन तोचा संक्रमन भग की फूपन संक्रमन पायर की उंगलिया में की फूपन संक्रमन और अन्यस्तित्यू में उपचार के लिए यह दवाई इस क्रीम का निर्डेशन किया जाता है इस दवा का उपयोग तोचा में संक्रमन की इलाज के लिए किया जाता है इ यहाद क्रिम तोचा की सभी कुछ समस्या को ललीमा और खुजली को कम करने में भी मदद करता है यह तो अकेवल बहारी उपयोग के लिए अनुशासित है यह क्रिम खुराग और आउधी के लिए अपने चीकिस्ता से परमास्त से नुसार करें उनके सला से लिए इस दवा को उ प्रूक करने से पहले डॉक्टर से शला जरूर करना लेना चाहिए इस क्रिम को लगाने के बाद अपने हाथ दोले दवा को बच्चों के बहुत से दूर रखे इस क्रिम को उपयोग चेपने चेहरे पे अंडर गार्मेंस पर कमर की शतरूपर करें ना करें इस दवा से जलन तुछा पर लाल चट्टे खुजली तुस्य जलन और ये लाजी पत्रिका शामिल